नमस्ते दोस्तों आप सबका हर्दिक स्वागत हैं आज हम बात करेंगे किसी वीडियो को वो वीडियो एविएवी हो सकता है एमपीफोर हो सकता है मतलब जो बड़े साइस का जो वीडियो है उसे हम कनवर्ट के से करेंगे टेक है उस बार में आज डिसकास करेंगे देखिए यह पर हम निकालते हैं अभी यह पर टेक है आप देखिए धोरे से पहले यह पर देखा लेते हैं यह जो वीडियो है इस वीडियो का साइज है दोस्तों 1280 यह देखिए 1280 इन्टू अब यह भी आने में लेट हो जाती है 1280 इन्टू 720 ठीक है मत्वाइस वीडियो है इस वीडियो का साइज है जादा है 1280 इन्टू 720 आप इस वीडियो का हमें रिसज div करना है तो यह अगर अचियो अज़ी है और तो से हम के जो youtube video create करते हैं तो youtube video बनाने के बाद उसका जो mba बहुत जादा होती है उसका size जाधा होती है बहुत साफ्टेयर है जिन software का जो video create होता है वो avi file होता है और उसको बाद में convert करना पड़ता है और बहुत time लगता है बहुत सारे यसे software है ठीके तो तो आज इस software साम convert करेंगे, उस software का नाम है total video converter, आप website में जाके, इस total video converter को download करके, आप convert कर सकते हैं, तो इसे open होने देजिए, हम भी दिखा लेंगे, देखिए दोस्तों, यह जो है, यह total video converter है, ठीक है, अब हमी convert करेंगे, हाउ तो इंवर्ट सिक्स्टी फ्रेंज, ओनली वन क्लिक अन फेस्बुक ठीक है, इसे ड्राक करके लेगे जाते हैं, इसके उपर, ठीक है, आप यहाँ पर है, मॉबाइल, MS-AVIO, वेट MPEC, ओडियो ठीक है, अब इसे हम MPEC4 वीडियो करेंगे, मतलब MP4, और H264 भी कर सकते ह देगा, 3GP है, फिर यहाँ पर DVEX है, MPEC4 है, ABI है, ठीक है, और यहाँ पर देखे, Nokia सेलफोन है, Sony सेलफोन, PSP, iPod, ठीक हर किसम का यहाँ पर आप कनबाट कर सकते हैं, तो MP4 पर क्लिक करते हैं, अब देखिए, यह जो है, इस वीडियो का हम research करेंगे, ठीक है, यहाँ पर quality, ठीक है, हम इसे normal quality select करेंगे, और setting पर चले जाएंगे, audio रहने जीजे, उसको मत चेर कन किजे, और video option पर जाए, यहाँ पर by default X भीट रहेगा, ठीक है, इसको MP4 कर जीएगा, फिर वीडियो research पर जाएगा, 320, 640, 720, 720, 1250, हमें क्या करना है, यहाँ पर 640 नहीं है, 640 और 360, बैसे हम पहले करके रखे हैं, अब यह हम आप लोग को दिखा रहे हैं, इसको OK कर देंगे, ठीक है, आप देखिए, इसको हम select करेंगे, आप auto start है और auto end है, हम क्या करेंगे, यह जो video है, इस video का जो closing time है, वो closing time देख लेते हैं, ठीक है, फिर दुबारा, देख लेते हैं, closing time, अब जो closing time है, वो closing time हम वहाँ पर add करेंगे, और फिर इसको convert करेंगे, क्योंकि अक्सर देखा जाता है, कुछ software में, के video अगर 10 minute का है, तो वो convert करने के बाद 15 minute हो जाता है, लेकिन, जो speak है, वो speaking 10 minute तक रहता है, लेकिन, वो past minute ज्यादा हो जाती है, और वो silence रहता है, औ और उससे क्या होता है, एम भी ज्यादा हो जाती है, ठीक है, तो देखे, 8.56, 8.56, close कर देते हैं, ठीक है, आप total video converter, अब हम इसे select करेंगे, और इसे उठा देंगे, और यहाँ पर 8 कर देंगे, ठीक है, 8 यहाँ पर 56, यह 56 हो गए, अब यह 8.56 ज्यादा नहीं होगा, 8.56 ही होगा, ओके, और इसे हम normal रहने देते हैं, अब convert पर click करेंगे, अब देखिए convert शुरू हो गया, और इसमें convert करने से क्या होता है, उसका जो MB है, बोरी साइस करने से MB बहुत कम होता है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, converted file size, 171 के वी, के bytes, ऐसे होता रहेगा, और कितना minute इ यह, यह convert होने में, यह यहाँ पर show हो जाएगा, तो यह से आप इस total video converter द्वारा convert कर सकते हैं, और बहुत एक कम समय लगता है, यह convert होने में, उतना ज्यादा time नहीं लगता, और MB भी बहुत कम खर्चा होता है, और आप आसानी से आपके वीडियो को YouTube में upload कर सकते हैं, तो आ समय अशा है, इससे वीडियो से आपको यह जनकर ही प्राप्त होई है, तो तब तक के लिए, हम यह कहेंगे, कि इससे वीडियो converter को use किजे, और MB कम किजे, तो वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को subscribe किजे और like किजे, आगे जाके और भी ऐसी वीडियो हम लाते रहेंगे तो देखते रहें सिखते रहें कुछ रही और असरी है, जय हो जाएं, तैंक यू